कि अपर के नेताओं को हाँ स्वागत मन्थन और ट्रू स्पिरीट में फेडरल स्ट्रक्चर का एक जीवन्त अनुभव भारत की विवित्यता भारत की विशेस्ता जीट्वेंटी अपने आप में हमारी विवित्यता का सेलिवरेशन बन गया और जीट्वेंटी में भारत इस बात के लिए हमेशा गर्व करेगा कि ग्लोबल साउथ की हम आवाज बनें आपरिकान उनियन को स्थाई सदस्यता और जीट्वेंटी में सर्वसम्मति से डिकलेरेशन यह सारी बाते भारत के उजवल भविशे के संकेट दे रही है कल यशो भूमी एक इंट्रनेशनल कन्वेंशन सेंटर राश को समर्पित हुआ कल विश्वकर्मा जैंती थी देश के विश्वकर्मा समुदाय को जो परंप्रागत पारिवारिक हुनर है उसको ट्रेनिंग आधुनिक तूल आर्थिक प्रबंदर और नए सिरे से यह विश्वकर्मा समर्थ भारत की विकास यात्रा को आगे बढ़ाने में कैसे अपनी भूमी का अदा करें एक अनेक एक के बाद एक भारत को भारत के गवरों को बढ़ाने वाले एक प्रकार चे उत्षा का माहूल उत्षा का माहूल उमंग का माहूल और सारे देश में एक नया आत्मविश्वास हम सब अनुभव कर रहे हैं उसी समय संसथ का ये सत्र इस पार्श्व भूम में संसुद का इस सत्र ये सही है कि सत्र छोटा है लेकिन समय के हिसाब से ये बहुत बड़ा है आइतिहां से निर्णों का एक सत्र है ये सत्र की एक विसेता ये तो है कि आप 75 साल की यात्रा अम नए मुकाम से आरंब हो रही है जिस मुकाम पर 75 साल की यात्रा की वत्यंत प्रेरक पल और आप नए स्थान पर उस यात्रा को आगे भढ़ाते समय नए संकल पर नई उर्जा नया विश्वास और समय सिवा में 2047 में इस देश को डेवलप कंट्री बना करके रहना है इसके लिए आने वाले जितने भी दिने होने वाले वह इस नए संसद्धोन में होने वाले और इसलिए अनेक प्रकार से महत्वपूर्ण यह सत्र है मैं सभी आदानिय सांसदों से आग्रह करता हूँ इस छोटा सत्र है ज्यादा से ज्यादा समय उनका मिले उमंग और उत्सा के वातावां में मिले रोने धोने के लिए बहुत समय होता है करते रहिए जिवन में कुछ पल ऐसे भी होते हैं जो उमंग से भर देते हैं विश्वास से भर देते हैं मैं चोटे सत्र को उस रूप में देखता हूं मैं आशा करता हूं कि पुरानी बुराईयों को छोड़ करके उत्तम से उत्तम अच्छाईयों को साथ ले करके हम नए सदन में प्रवेश करेंगे और नए सदन में अच्छाईयों की मुल्य बुर्द्धी करने में कोई कमी नहीं रखेंगे यह प्रण सभी संसद हम ले करके चलें कि इसका यह महत्वपुन पल्व है कि कल गनेश श्यतुर्धी का पावन पर्व है गनेश जी विग्न हर्ता देवता माने जाते हैं अब भारत की विकांस यात्रा में कोई विग्न नहीं रहेगा निर्विग्न रुप से सारे सपने सारे संकल्प भारत परिप्रून करेगा और इसलिए गनेश चतुर्धी के दिन यह नवप्रस्थान नए भारत के सारे सपनों को चरितार्द करने वाना बनेगा इसलिए भी इस चत्र सत्र छोटा है लेकिन बहुत मुल्यवान है बहुत बहुत धन्यवाद तो संसत के विशेश शत्र की शुरुवात होने से पहले प्रधान मंत्री नरेंद्र मोधी संसत परिशा से समवादाताओं को संबोधित कर रहे थे उन्होंने शुरुवात कि साउत की हम आवाज बने आध में आफ्रिकन उनियन को कि